ये वो आई जो मैं आपको आज बताने वाली हूं आपको बनाने का तरीका बताती हूं कि कैसे बनेगा गया उय है बोहीं जादा खायदे मन देने वाला आपके बालों को नमस्कार दोस्तो मैं हूँ SEMA आज अपने चनल प्रहाजी हूं कि अच्छा यहां बढ़ों किसी को भी नुक्सान नहीं करने वाला यह बहुत ही अच्छा डियाइवाय है और यह एक पास क्यों ना मैं सेयर करूं तो मेरे साथ बने रहेगा ऑला मैंने खाली पैन लिया है गैस को जला दिया पैन थोड़ा सा हो जाए गरम और मैं इसमें एड करूंगी अपर जैसे की पता है को नटा आइल के वारे में यह नहीं 100 gram का ले रखा ये oil मैं इस oil को मैं पूरा ऐड़ करूँगी इसमें इसमें पोरा पहले एड़ कर देती हूं इसमें पूरी 100 gram का oil इसमें पूरा ऐड़ कर देना है और आज जोई oil बनने जा रहा है आपको बहुत फायदा देने वाला है ठीक है ग्र्वाइट पुरा एड कर दिया और यह देखे पुरा ओइल हो चुका है अब ने अगेगे गश्यमशे कर, मैंने नाकी यह acquisition किरेखे वाइठ यह ब्रांक मेल जी ऐख की गरीन, अब जाब है में ऩ deben पास था इसके पास प्लांट ना हो वो मार्केट के अलोवे रजल एड़ कर सकता है इसमें तीन चम्मच अलोवे रजल आड़क्न कैसे एड़ करना मैं आपको बताऊंगे यह आपको इस टाइम नहीं एड़ करना है तो us price 25, कालंगी लें मैं इसमें कलॉंजी एड़ कर दूंगी देखिए जैस बिल्कुल धीमी रहनी चाहिए और इसमें आप एड़ कर दीजिए उसके बाद दो ही चिमच है मेथी दाना मैं पहले भी इसमें बना चुकी हूं अच्छे से एड़ कर लेजिए इसको जब तक आप पकाएंगे जब तक यह कलॉंजी और मेथी दाना और एलो वेरा जन पूरा इसमें लाव ना हो जाए आपको इसमें आच में इसको आपको पक जाए तो मैं आपको दिखाती हूं क्या करना है आपको इसमें आपको market की एलो वेरा आपनी नहीं आइड करना है कि आसे टान के आपको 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 जब करना है तक मैं जुरूर बताउंगी अभी यह थोड़ी से आवाज आ रही उत मायन मत करिएगा यह देखिए यह हूं चुका है थोड़ा सा और में होने देती उसको मैं थो मैं इसको ठंडा होने देंगे पूरी तरह तब मैं इसको छानेगे फिर बताएंगे लगाने के लिए इसमें क्या-क्या और चीजे डलेंगी ठीक है मैं अपको बस सर में लगाने के लिए खोड़ा संथा देते हैं कि आपको कैसे इसको जितना आपके बाल के रिकॉर्डिंग चाहिए आप इतना ले लीजिए और इसको यह आप उसना ले करते हैं यह मैंने एक चमच से एक चमच ले रखा लिए तो मैं इसमें एड करूंगी अ तो तीन चमच एड करिएगा इसमें एक चमच या आधे चमच तो जरूर एड करिए कि आपके बाल के रिकॉर्डिंग चाहिए और अगर पूरे में आप पुरा तेल ठंडा हो जाने देजिए फिर उसमें एड करिए तीन चमच एलोवेरा जिल मालके की 100 ग्राम तेल में चम नुट्रोयल आप इसमें एड कर दीजी उसको और अच्छे से मिक्स कर दीजी चिक है मैं ऑर माइन मत करिए ऑसे मिक्स कर आपने बालों के अपलाई करिए हब्टे में तीन बार जरूर अपलाई करिए आपको भ़ंत ही बेनी फिक्त वारणने वाल की जरू जरूर बंद हो आपके सर के डेंडर भी दूर हो जाएंगे बहुत जादा डेंडर हो तो आप इसमें आधा लेमन भी एड़ कर सकते हैं कोई साइड़ नहीं होने वाला है आपके बालों को बहुत अच्छा ग्रोथ देगा बहुत ही लंबा और ज़रने से रोकेगा यह मेरा चोटा से वीडिय आपके पसियर जलुटरिया, okay Bye-bye